नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आज बात करने वाले हैं लॉ ऑफ अजम्पशन की बहुत ही तेज़ी से, मतलब इतनी तेज़ी से कि आप यहाँ चुटकी बजाओगे और वहाँ आपका Manifestation complete हो जाएगा। हाँ, ऐसा भी होता है क्या? ऐसा होता है। सिर्फ आपके मानने भर की देर है और आप लॉ ऑफ असम्पशन से बहुत ही तेज़ी से, बहुत ज़्यादा तेज़ी से मैनिफेस्ट कर सकते हैं। लॉ ऑफ अजम्पशन यानी कि अज्यूम करना, मान लेना उस एक बात को कि ये चीज़ हो गई है। अब इसे कैसे किया जाए अपनी मैनिफेस्टेशन के ऊपर, जिससे कि बहुत ही तेज़ी से आप लॉ ऑफ अजम्पशन से मैनिफेस्ट कर पाएँ। बिल्कुल ऐसे जैसे आपने यहाँ बजाई चुटकी और वहाँ हो गया आपका मैनिफेस्ट। कैसे करेंगे? मान लीजिए आपकी विश पूरी हो गई है, ठीक है, मान लीजिए, क्लियर कीजिए इसे। अब आप इसे कैसे कैसे क्लियर कर सकते हैं वो देखते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसका मान लेना कैसे करना चाहते हो। आप लिख के करना चाहते हो तो कहीं लिख लो कि आपकी ये चीज़ पूरी हो गई है, आप इसके साथ जी रहे हो, आप इसके साथ ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे हो, ठीक है। जो लोग लिखना पसंद करते हैं वो लिख के कर लें। जो लोग विजुअलाइज करने में बहुत अच्छे हैं, मैं कहूँगी कि आप विजुअलाइज करें कि ये चीज़ हो गई है और एकदम क्लियर विजुअलाइज करें। विजुअलाइजेशन मेथड जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि ये आपके माइंड के अंदर वो इमेजेस को दे देता है जहाँ पर आपका सबकॉन्शियस कंफ्यूज हो जाता है कि ये सच में है कि ये झूठ बोला है आपने, और फिर आपका मैनिफेस्टेशन बहुत ही तेज़ी से पूरा होता है। तो जो लोग विजुअलाइजेशन में बहुत अच्छे हैं वो आराम से बैठें, अपने माइंड को शांत करें और उस पिक्चर को, उस मूवी को, उस सीन को चलाना शुरू करें जो आपको ये बता रहा है कि ये हो गया है। तो मान लेना है आपको कि ये हो गया है। मान लीजिए कि ये हो गया है, प्लेसिबो इफेक्ट है, ये ये काम करता है, आपकी मान्यता है वो कि ये हो गया है, विश्वास है ये कि ये हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप विजुअलाइज कर सकते हैं। अफर्मेशंस बोल के करना आपको बहुत ज़्यादा पसंद है तो बोल दीजिए, बोलिए, यूनिवर्स को बोलिए, खुद को बोलिए, अपने आप से सेल्फ टॉक में ये वाली बात को इस तरह से बोलिए कि आपने मान लिया है कि ये हो गया है। और अब इसी तरीके से जीना शुरू कीजिए, इसी तरीके से फील करना शुरू कीजिए, इसी तरीके के थॉट्स लेकर के आइए। अब मान लीजिए कि वो चीज़ हो गई है, आपकी जो भी मैनिफेस्टेशन है, एक्स वाई ज़ी जो भी आपकी मैनिफेस्टेशन है, अब मैं आपको यहाँ पर ये बोलती हूँ कि मान लीजिए कि वो हो गई है, तो आप कैसा सोचेंगे, आप कैसा फील करेंगे, आपको कैसा एहसास होगा? तो वो जो कुछ भी है, चाहे थोड़े समय के लिए ही आप शुरू में उसे लेके आ पाते हो, जनरेट कर पाते हो, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़े ही समय के लिए, लेकिन आप उसे कीजिए, एंजॉय कीजिए। फिर धीरे-धीरे करके आप अपने समय को बढ़ाते जाइए। आप देखेंगे कि आपका माइंड ही आपके लिए वो काम करने लग गया है और बहुत ही तेज़ी से आपने जो बात मान ली थी वो आपकी लाइफ में घटने भी लगी है।
या होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है? तो आप लिख कर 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 सकते हैं, विजुअलाइजेशन में कर सकते हैं, सुन कर के कर सकते हैं, अपने अफर्मेशंस को आप रिकॉर्ड कर लीजिए, जिस चीज़ को आपने मान लिया है उसे रिकॉर्ड कर लीजिए और ख़ुद से उसको सुनिए। आप बोल करके कर सकते हैं। आपको इनमें से कोई भी एक मेथड पसंद आ रहा है, आप उसको आ, करते हुए कर सकते हैं, उस मेथड को फॉलो करते हुए कर सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपको एक ही मेथड के ऊपर लग करके करना है। आप अपनी चॉइस का कोई मेथड ले सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप उस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं। एटलीस्ट स्टार्टिंग में आपको 21 डेज़ तो ज़रूर करके देखना चाहिए ये। और ये मान लेना ऐसा होना चाहिए कि आपने मान लिया है तो आप उसको बिल्कुल वैसे ही सोचना भी शुरू कर चुके हो, वैसे ही आप इंजॉय भी कर रहे हो, वैसा ही आप फील भी कर रहे हो। तो जितनी ज़्यादा ये एनर्जी आप देते हो, इस तरीके का मानना ही, आप देखिए आपने बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो मानी होंगी जो आपने देखी नहीं होंगी। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, आपकी भक्ति में ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, आपकी ऐसी कुछ सुनी हुई चीज़ें हो सकती हैं, आपकी कहावतों में ऐसी कोई चीज़ें हो सकती हैं जो आपकी लाइफ में ना घटी हों, लेकिन आपने वो मान ली हों। तो आपने जब वो मान ली होती हैं तो आप वो थ्री डी में और लोगों के साथ, बहुत बार अपने साथ भी होता हुआ देखते हो और आप कहते हो कि हाँ, इसीलिए तो ये कहावतें बनी हैं, इसीलिए तो मैंने ये चीज़ ऐसे सुनी थी, इसीलिए तो मेरे मम्मी पापा ने ऐसा कहा था, इसीलिए तो ये वाली बात को ऐसा बोला गया है, क्योंकि वो मान्यता है, उसे मान लिया गया है। अब आप अपनी विश के लिए ऐसा ही अज्यूम कर रहे हो, मान रहे हो, आप क्लियर हो उस बात के लिए कि वो चीज़ हो गई है। मेथड कोई भी ट्राई कर सकते हैं, मेथड का ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपको यही करना होता है, वही करोगे तो ही आपका मैनिफेस्ट होगा ना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जिस चीज़ को एंजॉय करते हो आप उसको करते हुए कर सकते हो, बस आपको एंजॉय करना है, उस फीलिंग को लेकर के आना है, उस मानी हुई बात को मानना है। बहुत बार हम अपने आप को कह तो देते हैं कि चलो ठीक है ये मान लिया, लेकिन अंदर से हम उसे नहीं मानते, ना हम वैसा फील करते हैं, ना ही हम उसके ऊपर उतने एफर्ट्स डालते हैं। बजाय उसके अगर कुछ नेगेटिव होगा हमारी लाइफ में, घटा भी नहीं होगा, हमने देखा भी नहीं होगा, हम उसे मान करके बैठ जाते हैं। वो भी तो लॉ ऑफ अजम्पशन ही है ना, आप अज्यूम ही तो कर रहे हो ना, ऐसा ना हो जाए, ऐसा हो गया तो क्या होगा, वैसा हो गया तो क्या हो गया, ये नहीं हुआ तब ये हो जाएगा। तो आप वो भी तो मान ही रहे हो ना। आप जो भी मान रहे हो फिर आपके हाथ में है कि उसके रिजल्ट क्या आए, क्योंकि जब आप नेगेटिव उसे मानते हो तो चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपके पास नेगेटिव रिजल्ट आए। लेकिन अगर उसी चीज़ को अब आप पॉजिटिव करके मानते हो तो आपके चांसेस पॉजिटिव रिजल्ट्स के बढ़ जाते हैं। तो ये आपके हाथ में है, आप क्या मान रहे हो, तो उसको मानना है।
और सच्चे दिल से मानना है, एनर्जी के साथ मानना है, अपने मन से मानना है, थॉट लेवल पे मानना है, एनर्जी लेवल पे मानना है, फील करते हुए मानना है, बस मान लेना है कि ये हो गया है। ये है लॉ ऑफ असम्पशन। आप जो मानते हो आप उसे घटता हुआ देख सकते हो और ये बहुत ही जल्दी काम करता है क्योंकि आपने उसे मान लिया है। अब आपने उसको अपना ही हिस्सा बना लिया है, आपने उसको ऐसे मान लिया है, तो वो थ्री डी में घटने में आपको टाइम नहीं लगेगा। हो सकता है आपको सिर्फ 21 डेज़ का भी टाइम ना लगे, हो सकता है आपको सिर्फ एक दिन का भी टाइम ना लगे, हो सकता है एक हफ्ते का टाइम ना लगे, हो सकता है एक महीने का टाइम लग जाए। It depends कि आपके अंदर मानने में कहाँ पर क्या कमी हो रही है, आपकी खुद की एनर्जी उस चीज़ को मानने में कहाँ पर लैक कर रही है। अगर लैक आएगा तो उसमें भी डरने वाली बात नहीं है, थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन आपका माना हुआ तब भी सच हो जाएगा क्योंकि आपने उसे मान लिया है और वो मानी हुई एनर्जी आप अपने सबकॉन्शियस को दे रहे हो, यूनिवर्स को दे रहे हो, ब्रह्मांड को दे रहे हो, तो आप वो मान रहे हो, बेसिकली आप उसे मैनिफेस्ट कर रहे हो। उसके साथ साथ अगर आप अपनी फीलिंग, अपनी भावनाओं, अपनी थॉट्स, अपनी एनर्जी, अपनी हीलिंग, इन सारी चीज़ों पे ध्यान देते हो तो ये माना हुआ और पक्का हो जाता है और बहुत तेज़ी से आपके सामने रिजल्ट आ जाते हैं। तो इस तरह से मान लीजिए और ये लॉ ऑफ अजम्पशन इतनी तेज़ी से आपके लिए काम करेगा कि आप खुद शॉक्ड रह जाओगे कि इतनी तेज़ होगा, ये तो मैंने सोचा भी नहीं था। ट्रस्ट मी, ये इतनी तेज़ी से काम कर जाएगा। बस मान लीजिए कि आपकी जो भी विश है वो पूरी हो गई है, वो आपके जीवन में उतर चुकी है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all. Tata.